Hello friends, welcome to Azad IAS Academy YouTube channel. दोस्तों, मैं एस के गुप्ता। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम CurrentAffairs से रिलेटेड एक मुद्दे की चर्चा करेंगे। वैश्विक मुद्दा है जो कि आपका रोहिंग्या, रोहिंग्या समुदाय, इनकी जो हालत है, स्थिति है, कौन है ये, इनके साथ क्या हुआ, किस स्टेट में हुआ और कहाँ कहाँ रहते हैं ये, और किस देश के लिए कैसे खतरा है, इन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा करने वाला हूं मैं आपके साथ। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं उन सब के आंसर जो है मैं आपको इस वीडियो के अंतर्गत दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe our channel for com-, for competitive examination. Okay friends, दोस्तों जो ये वीडियो है बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्यों का इसमें जो है मैंने संकलन किया हुआ है, तो आप वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखिए और अपना पेशेंस लेवल बना के रखिए। ठीक है दोस्तों, तो देखिए यहाँ पे हम बात करेंगे इस वीडियो के अंतर्गत पॉइंट जो मैं बता दूँ आपको, रोहिंग्या कौन है, किस परिंदे का नाम है रोहिंग्या, इस विषय पे चर्चा करेंगे हम। आखिर रखाइन राज्य में हुआ क्या, रखाइन ये स्टेट है म्यांमार का, क्या हुआ है यहाँ जिसकी वजह से ये जो समुदाय है चर्चा में आया है। म्यांमार, भारत और बांग्लादेश में स्थिति कैसी है इनके विषय में, और साथ में मैप में आपको दिखाऊंगा म्यांमार, बांग्लादेश और रखाइन स्टेट कहाँ सिचुएटेड हैं। ठीक है, देखिए बात करता हूँ यहाँ पे भारत की। ठीक है, तो ये भारत का जो पॉइंट है ये इसके साथ बताऊँ, इस पॉइंट के साथ। ठीक है, और इसके बाद मैं चर्चा करूँगा रोहिंग्या कहाँ कहाँ रहते हैं। ठीक है, तो रोहिंग्या भारत, बांग्लादेश के साथ साथ और किन देशों में रहते हैं, कहाँ कहाँ स्थित हैं, मुख्य देशों के नाम मैं जो है आपको बताऊंगा जो आपके एग्जाम से रिलेटेड हो सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे रोहिंग्या की भारत में विशेष स्थिति, ठीक है, और रोहिंग्या भारत के लिए खतरा कैसे हैं, ये सबसे महत्वपूर्ण बिंदु। इस बिंदु पर बहुत ही व्यापक चर्चा करूंगा मैं आपके साथ। ठीक है दोस्तों, तो जो है भारत में जो है याचिका दायर हुई है और प्रधानमंत्री जी के खिलाफ मतलब जो है कोर्ट में जो है इस याचिका पर सुनवाई भी हो रही है। क्या है पूरे जो तथ्य हैं, एक एक तथ्य को जो है मैं आपको पूरा व्याख्यान के साथ यहाँ पे जो है बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो आप वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखिए। ओके फ्रेंड्स, तो आइए स्टार्ट करते हैं इस विषय पे जो है अपनी चर्चा को। देखिए सबसे पहली बात, रोहिंग्या कौन है, आपका जो पॉइंट है। ठीक है, तो दोस्तों जो ये पॉइंट लिखे हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहे हैं, तो इन पॉइंट्स को आप गौर से देख लीजिए, एक बार पढ़ लीजिए। इसके बाद मेरा जो साउंड आएगा उस साउंड से जो है आप जो है कंसंट्रेशन के साथ जो है आप उसको सुनिए, और ये जो पॉइंट है मेरे एक जो मैं बोलूँ बोलूँगा आपको उनके साथ जो है मैच करेंगे, तो आप देखते जाइएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं रोहिंग्या लोग।
इनकी बात करते हैं हम यहाँ पे। तो ऐतिहासिक तौर पर अरकानी भारतीय यानी कि आकनीज इंडियज के नाम से भी जाना जाता है इन्हें। म्यांमार देश के रखाइन राज्य और बांग्लादेश के चटगांव इलाके में बसने वाले राज्य विहीन हिंदी आर्य लोगों का नाम है रोहिंग्या। रोहिंग्या लोग आमतौर पर मुसलमान होते हैं। ये लोग रोहिंग्या भाषा बोलते हैं। यूनाइटेड नेशंस के मुताबिक रोहिंग्या लोग दुनिया में सबसे उत्पीड़ित अल्पसंख्यक समूहों में से एक हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपके जो पॉइंट है ये अकनीज इंडियन बांग्लादेश के चटगांव में स्थित हैं, ठीक है, और ये मुसलमान होते हैं और दुनिया के सबसे उत्पीड़ित व्यक्ति यूनाइटेड नेशंस का कहना है। और म्यांमार देश के, ठीक है, रखाइन राज्य में जो है ये रहते हैं और ये ऐतिहासिक तौर पर हिंदी आर्य जो होते हैं और उनका जो है आरकानी भारतीय भी होते हैं, ठीक है, और इनकी जो भाषा है रोहिंग्या भाषा, ठीक है। तो आपको जो है मैंने सारी चीज़ें बता दी हैं। और यहाँ पे जो है देखिए मैं एक एक चीज़ जो है आपको, और मैं तो जो है पूरा व्याख्यान से बताऊंगा, लेकिन कुछ चीज़ें मैं आपको जो है यहाँ पे पिक्स के माध्यम से शो कर रहा हूँ, तो आप जो है पोस्ट करके पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये रहा आपका, इनका कोई देश नहीं, रोहिंग्या कौन है, इन पे जो है आप जो है सारी चीज़ें यहाँ पे पढ़ सकते हैं वीडियो पोस्ट करके। एक एक जितनी भी तस्वीरें मैं आपको एक एक आराम से जो है दिखा रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद जो है मैं चर्चा करूँगा नेक्स्ट पॉइंट पे, ठीक है दोस्तों। तो आप यहाँ पे हर एक पॉइंट को जो है आप यहाँ पे स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको जो है ये रहा बंगाली, इन्हें बंगाली कहकर दुत्कारते हैं। इसके साथ ही बात करते हैं तो ये जो है जोखिम भरा सफ़र भी करते हैं, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे सामूहिक कब्रें हैं इनकी, सामूहिक कब्रें कहाँ बन गई इनकी, ये चीज़ जो है आपको पढ़ लेना है यहाँ पे, ठीक है। बाकी तो मैं आपको जो है हर एक, एक चीज़ से जो है अभी अवगत करवाऊँगा, ठीक है। इंसानी तस्करी, ये देखिए इनकी तस्करी होती है, मजबूरी कहाँ कहाँ होती है इनकी, आप जो है हर एक पॉइंट को यहाँ पे पोस्ट करके पढ़ सकते हैं, ठीक है दोस्तों। बांग्लादेश में आसरा इनके लिए, और यहाँ पे जो है इनके लिए शरण कहाँ कहाँ शरण आसान है कहाँ नहीं, आप जो है इस पॉइंट को पढ़ सकते हैं, ठीक है। और ये बांग्लादेश के अलावा रोहिंग्या लोग कहाँ कहाँ रहते हैं, कहाँ भटक रहे हैं ये, ठीक है। और ये सुरक्षा के लिए खतरा कैसे हैं, इस पॉइंट को भी आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद जो है मैं भी आपको व्यापक चर्चा करूंगा अभी, ठीक है। मानवाधिकार समूहों से अपील भी आ रही है, ठीक है दोस्तों। तो इस पॉइंट को भी आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे, क्लियर है। जितने भी पॉइंट हैं आप पोस्ट करके वीडियो पढ़ सकते हैं। देखिए ये कानूनी अड़चन जो है म्यांमार से संबंधित है यहाँ पे जो है, तो जो है आप यहाँ पे म्यांमार के से संबंधित जो है पॉइंट है, ये पॉइंट को भी आप देख सकते हैं, ठीक है।
ये जो है वहाँ के जो नेता हैं उनके बारे में, नेता आंग सान सू ची जो है उनकी आलोचना हो रही है, ठीक है। तो ये भी आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद देखिए हम नेक्स्ट पॉइंट की चर्चा करते हैं आपके, जो नेक्स्ट पॉइंट है आपका, ये देखिए पहले सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। आपने जो है मैंने आपसे जो है चर्चा की थी रोहिंग्या लोगों की, तो रोहिंग्या लोगों की जो मैंने चर्चा की है तो उसमें मैंने आपको बताया है ये म्यांमार और बांग्लादेश में रहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको म्यांमार के बारे में जानना ज़रूरी है और बांग्लादेश के बारे में जानना ज़रूरी है, ठीक है दोस्तों, जिससे क्वेश्चन आपका रिलेटेड हो सकता है, इसलिए मैं आपको यहाँ पे चर्चा करवा देता हूँ और एक एक बात जो है आपको पूरी बता दे रहा हूँ। देखिए म्यांमार, बर्मा, जिसका दूसरा नाम क्या है, बर्मा, ठीक है। ये जो है इसके राष्ट्रपति हैं तिन क्वा, ठीक है। ये तिन क्वा जो है राष्ट्रपति हैं यहाँ के जो है म्यांमार के, ठीक है। और रिलीजन की बात करते हैं तो आप रिलीजन देख रहे हैं यहाँ पे, ये रिलीजन जो है कितने परसेंट कौन है, ठीक है दोस्तों। तो अगर आप बात करते हैं रिलीजन में तो जो है सबसे ज़्यादा बुद्धिज़्म है सत्तासी दशमलव नौ प्रतिशत, ठीक है। इसके बाद जो है क्रिश्चियन है आपके छः दशमलव दो प्रतिशत, फिर इस्लाम है जो वहाँ जो है मुसलमान हैं, इस्लाम जो है कबूल किए हुए हैं चौदह आठ दशमलव तीन प्रतिशत है। और हिंदुओं की बात करते हैं तो हिंदुज़्म जो है वहाँ जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत है, ठीक है। तो ये म्यांमार में रिलीजन है, धर्म जो है वहाँ का, ठीक है। और जो रखाइन स्टेट की बात की मैंने तो रखाइन, रखाइन उसका दूसरा नाम क्या है, अरकान, ठीक है। तो ये जो है इसका जो क्षेत्र पड़ता है म्यांमार में, ये जो है इधर रहता है वेस्ट कोस्टल, यानी कि जो क्षेत्र है इसका पश्चिमी क्षेत्र जो है इसका, ठीक है। और यहाँ का जो चीफ मिनिस्टर हैं आप देख सकते हैं, थर्ड चीफ मिनिस्टर हैं रखाइन के नेपू, ठीक है दोस्तों। और रखाइन की जो राजधानी है, रखाइन की राजधानी की बात कर देते हैं यहाँ पे, तो सिटवे जो है राजधानी है रखाइन की, सिटवे, ठीक है दोस्तों। तो ये रखाइन राज्य के बारे में हो गया। और अभी यहाँ पे म्यांमार के बारे में देखिए, और म्यांमार की राजधानी नेपो नेपीडवा, ठीक है। आप इसको जैसा भी पढ़ना चाहें वैसा पढ़ सकते हैं, ठीक है। और जो यहाँ पे स्टेट काउंसलर हैं आंग सान सू की, ठीक है। तो वैसे तो 25 साल बाद यहाँ चुनाव हुआ और चुनाव होने के बाद जो है आंग सान सू की जो है National League for Democracy party की जो है विजेता बनी, लेकिन इसके बावजूद जो वहाँ का कानून है उस कानून के मुताबिक जो है ये वहाँ की जो है राष्ट्रपति तो नहीं है, लेकिन जो है सॉरी प्रधानमंत्री तो नहीं है, लेकिन स्टेट काउंसलर के भूमिका पर है वहाँ पे आंग सान सू की। और माना जाता है ऐसा कि जो कमान है वहाँ की इन्हीं के हाथों पे है, ठीक है, आंग सान सू की के हाथों में। क्लियर है पॉइंट। तो आपने जो है म्यांमार के बारे में समझ लिया यहाँ पे और रखाइन के बारे में समझ लिया। अभी जो है मैं अभी मैप से भी समझाऊंगा आपको अलग चीज़, ठीक है। अब देखिए बांग्लादेश के बारे में भी आपको मैं समझा देता हूँ, यहाँ पे बांग्लादेश के बारे में बता देता हूँ कुछ पॉइंट। देखिए बांग्लादेश की बात करते हैं हम, तो बांग्लादेश, बांग्लादेश के राष्ट्रपति हैं अब्दुल हमीद, ठीक है। और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, ठीक है, प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। और जो गवर्नमेंट पार्टी है जो है यूनिटरी पार्लियामेंट्री रिपब्लिक, ठीक है।
और बांग्लादेश की जो राजधानी है ढाका, ठीक है दोस्तों। और यहाँ की जो लैंग्वेज है बंगाली लैंग्वेज है, यहाँ पे बंगाली बोलते हैं बांग्लादेश में। और रिलीजन की बात करते हैं देखिए, तो यहाँ पे 90% इस्लाम है, हिंदूज़ में जो है यहाँ पे 9.5% है, ठीक है। और बुद्धिज़्म जो है यहाँ पे 0.3% है और क्रिश्चियनिटी यहाँ पे 0.2% है, सब ज़्यादा इस्लाम है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे ये पॉइंट, ये आपको आपका जो पॉइंट है क्लियर है, ठीक है दोस्तों। आपका ये पॉइंट जो है क्लियर है। यहाँ पे जो बैकग्राउंड साउंड आया उसके लिए जो है आप जो थोड़ा इग्नोर कीजिए। ओके फ्रेंड्स, तो ये बांग्लादेश की स्थिति जो है मैंने बांग्लादेश के बारे में बता दिया आपको, म्यांमार और बांग्लादेश से संबंधित, इसलिए म्यांमार और बांग्लादेश के बारे में जो आपको जानना ज़रूरी था, ठीक है दोस्तों। तो अब आप जो है यहाँ पे देखिए, आपको जो है नेक्स्ट पॉइंट म्यांमार और बांग्लादेश में स्थिति जो है मैं आपको एक एक पॉइंट जो आपको लिखे हुए हैं, अब आपको इन पॉइंट्स को देखना है और इन पॉइंट्स के बारे में जो मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा तो आपको सुनना है और स्क्रीन पे देखना है, ठीक है दोस्तों। तो म्यांमार में स्थिति इस पॉइंट में बात करता हूँ मैं जो है, तो 2016-17 संकट से पहले म्यांमार के पश्चिमी रखाइन प्रांत में करीब 10 लाख रोहिंग्या लोग रहते थे और यह लोग इस देश की सरजमी पर सदियों से रहते आए हैं। लेकिन बर्मा के बौद्ध लोग और वहाँ की सरकार इन लोगों को अपना नागरिक नहीं मानते हैं। इन रोहिंग्या लोगों को म्यांमार में बहुत अत्याचार सहना पड़ता है। बड़ी संख्या में रोहिंग्या लोग बांग्लादेश और थाईलैंड की सरहदों पर स्थित शरणार्थी कैंपों में अमानवीय हालतों में रहने के लिए मजबूर हैं, ठीक है दोस्तों। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ और जो है तो उन्नीस सौ बयासी म्यांमार राष्ट्रीयता कानून के तहत रोहिंग्या लोगों को म्यांमार में नागरिकता प्राप्त करने से प्रतिबंधित हैं, ठीक है दोस्तों। और ह्यूमन राइट्स वॉच के मुताबिक उन्नीस सौ बयासी कानून में कानून ने प्रभावी तौर पर रोहिंग्या लोगों के लिए राष्ट्रीयता प्राप्त करने की कोई भी सब संभवता दूर की थी, ठीक है दोस्तों। म्यांमार में रोहिंग्या लोगों का इतिहास आठवीं सदी में शुरू हुआ था। इसके बावजूद इन्हें म्यांमारी कानून के आठ राष्ट्रीय समूहों में से वर्गीकृत नहीं किया गया है। वे आंदोलन की स्वतंत्रता, राज्य शिक्षण प्राप्त करने से और नागरिक सेवा में काम करने से भी प्रतिबंधित हैं, ठीक है दोस्तों। म्यांमार में रोहिंग्या लोगों की कानून अवस्था को कानूनी अवस्था को दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद नीति यानी कि अपार्थीड के साथ तुलना हुई है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे जो इनकी कानूनी अवस्था है जो है उसकी जो है यहाँ पे अफ्रीका में रंगभेद यानी नीति जो है यानी कि जो है अपार्थीड के साथ तुलना भी की गई है, ठीक है दोस्तों। मजबूर एवं प्रतिबंधित है यहाँ पे रोहिंग्या लोग म्यांमार में, ठीक है, और बांग्लादेश में भी। और ये यहाँ पे जो है बांग्लादेश और थाईलैंड की सरहदों पर कैंपिंग करके रहते हैं, ठीक है। और जो म्यांमार में दस लाख लोग मतलब पहले सदियों से रहते आ रहे हैं, कहाँ पे रहते हैं? पश्चिमी रखाइन में, ठीक है दोस्तों।
तो ये जो है काफ़ी टाइम से रहते चले आ रहे हैं। आखिर रखाइन इस शब्द का मैं बार बार यूज कर रहा हूँ तो प्रश्न बनता है आखिर रखाइन राज्य है क्या, कहाँ है ये, कहाँ स्थित है और रखाइन राज्य में हुआ क्या। जो है आपका इस पॉइंट पे चर्चा आपकी बनती है कि भाई आप जो है इस विषय पे चर्चा कर रहे हैं तो ये पॉइंट है क्या। ठीक है दोस्तों, तो आइए देखिए यहाँ पे इस पॉइंट पे हम चर्चा कर लेते हैं आखिर रखाइन राज्य में हुआ क्या। सबसे पहले जो है फिर मैं रखाइन राज्य कहाँ है स्थिति उसको भी समझा दूंगा आपको। तो आखिर रखाइन राज्य में हुआ क्या, म्यांमार के मॉगडो जो आपके सामने लिखा हुआ है स्क्रीन पे, ठीक है, तो म्यांमार में मॉगडो सीमा पर नौ पुलिस अधिकारियों के मारे जाने के बाद रखाइन स्टेट में सुरक्षा बलों ने बड़े पैमाने पर ऑपरेशन शुरू किया था। सरकार के कुछ अधिकारियों का दावा है कि ये हमला रोहिंग्या समुदाय के लोगों ने किया था। इसके बाद सुरक्षा बलों ने मॉन्गडो जिला की सीमा को पूरी तरह से बंद कर दिया और सौ से ज़्यादा लोग मारे गए और सैकड़ों लोगों को गिरफ्तार किया गया। म्यांमार के सैनिकों पर मानवाधिकारों के उल्लंघन के संगीन आरोप लगे। सैनिकों पर प्रताड़ना, बलात्कार और हत्या के आरोप लगे। हालांकि सरकार ने इसे सिरे से खारिज कर दिया। ऐसा माना जा रहा है कि सैनिकों ने रोहिंग्या मुसलमानों पर हमले में हेलीकॉप्टर का भी इस्तेमाल किया। म्यांमार में जो है मैंने आपको जो पॉइंट बताया था, ठीक है, आंग सान सू की के बारे में, तो यहाँ पे जो है इससे संबंधित बात कर लेता हूँ। तो म्यांमार में म्यांमार में 25 वर्ष बाद पिछले साल चुनाव हुआ था। इस चुनाव में नोबेल विजेता आंग सान सू की की party National League for Democracy की को जो है भारी जीत मिली थी। हालांकि संवैधानिक नियमों के कारण वह चुनाव जीतने के बाद भी राष्ट्रपति नहीं बन पाई थी। ठीक है दोस्तों, तो रखाइन राज्य में क्या हुआ ये स्थिति आपको समझ में आ गई होगी, नहीं आई तो आप दोबारा सुन लीजिएगा, ठीक है, पॉज करके वीडियो। देखिए यहाँ पे आप बात करते हैं रखाइन सिचुएटेड कहाँ है। देखिए मैप के द्वारा आपको समझाता हूँ। देखिए ये आपका जो है म्यांमार का एक पार्ट है, इधर जो है पश्चिमी प्रांत, ये रखाइन स्टेट आपका भी अभी अगले मैप से और अच्छे से क्लियर कर दूंगा मैं जो है यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। तो ये जो है म्यांमार का पश्चिमी प्रांत है रखाइन, और यहाँ से देखिए आपको बाई मैप दिखा रहा हूँ मैं, तो ये बांग्लादेश है, यहाँ तक जो है इधर जो है शरणार्थी आ रहे हैं और बांग्लादेश के साथ जुड़ा हुआ आपका ये इंडिया, ठीक है दोस्तों, आपको दिख रहा होगा। और ये बे ऑफ बंगाल का जो रास्ता है बीच में यहाँ पे, ठीक है। देखिए नेक्स्ट मैं जो है और क्लियर कर देता हूँ आपको। देखिए रखाइन स्टेट म्यांमार, देखिए यहाँ पे समझिए आप जो है चीज़ें और अच्छे से समझिए। देखिए ये आपका म्यांमार है कंट्री, और इसका जो स्टेट है ये रखाइन, ये यहाँ पे जो है पूरा जो ये इलाका जो इतना ये ये जो है रखाइन है, और रखाइन की जो राजधानी है सिटवे, ये रही, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बांग्लादेश, ये स्थिति जो है बांग्लादेश की स्थिति है, ठीक है दोस्तों। और ये आपका यहाँ पे बे ऑफ बंगाल है, क्लियर है। देखिए एक एक मैप से और समझते हैं यहाँ पे, ये देखिए जो यहाँ पे यहाँ पे बॉर्डर वगैरह कैसे जुड़ी हुई है, आप जो समझ जाएंगे यहाँ पे बिल्कुल तरीके से अच्छे से। देखिए ये जो है रखाइन आपका यहाँ पे देखिए म्यांमार का पश्चिमी प्रांत रखाइन जो है रखाइन स्टेट, इसकी राजधानी यहाँ पे सिटवे, ठीक है। तो ये यहाँ से जुड़ा हुआ पूरा इलाका ये है। और यहाँ पे अगर आप बात करें तो इधर ये मागवे रीजन से जुड़ा हुआ इधर है और ये चीन स्टेट से जो है बॉर्डर जुड़ा हुआ है यहाँ पे। और आप देख सकते हैं यहाँ पे बांग्लादेश को यहाँ पे, ये है आपका बांग्लादेश, इधर ये, ठीक है दोस्तों। तो आपको रखाइन की जितनी स्थितियाँ यहाँ पे आप देख सकते हैं और इधर जो है बे ऑफ बंगाल है, ठीक है। तो आप जो है पूरी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं, ये बे ऑफ बंगाल है आपका यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। तो आप जो है पूरा मैप यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली, आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो रखाइन स्टेट कहाँ स्थित है और रखाइन स्टेट में जो है रोहिंग्या की स्थिति क्या है, ये सारी चीज़ें हो गई। अब यहाँ पे एक पॉइंट आता है आपका, रखाइन जो है, रखाइन के अलावा जो रोहिंग्या लोग हैं कहाँ कहाँ स्थित हैं, कहाँ कहाँ रहते हैं, ठीक है। तो आपका जो पॉइंट था उस पॉइंट पे हम चर्चा करते हैं यहाँ पे। देखिए, खास आवास क्षेत्र बांग्लादेश, म्याफा, म्यांमार, म्यांमार में यानी कि रखाइन राज्य, पाकिस्तान, थाईलैंड, मलेशिया, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडोनेशिया, नेपाल, सऊदी अरब, ठीक है। तो इन जगह पर रहते हैं। देखिए बांग्लादेश पे बात करते हैं तो ये आपके जो है 9 लाख लोग जो है सितंबर 2017 की जो काउंटिंग है, बांग्लादेश में जो है 9 लाख लोग रहते हैं जो है आपके 9 लाख लोग जो है बांग्लादेश में 2017 से काउंटिंग से जो है। और यहाँ पे म्यांमार की बात करते हैं तो म्यांमार में जो है सितंबर 2017 की जो काउंटिंग हुई है अब इस समय तो जो है हिंसक के बाद जो है आसपास तो 5 लाख लोग जो है रह रहे हैं, ठीक है दोस्तों यहाँ पे। और यहाँ पे जो है सऊदी अरब है, तो सऊदी अरब में जो है आप देख सकते हैं सऊदी अरब में कितने लोग रह रहे हैं, 4 लाख लोग जो है 2015 की जो काउंटिंग है उसके अकॉर्डिंग टू है जो है सऊदी अरब में लोग रह रहे हैं। फिर पाकिस्तान है, पाकिस्तान में आपके जो है 2 लाख लोग रह रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। और यहीं पे जो है थाईलैंड है, थाईलैंड में जो है 1 लाख लोग रह रहे हैं। मलेशिया, मलेशिया में जो है आपके चालीस हज़ार, सॉरी चार लाख सत्तर जो है लोग रह रहे हैं। क्लियर है आपका यहाँ पे, सॉरी जो है चालीस हज़ार सत्तर लोग ही हैं। और यहाँ पे भारत है, भारत पे जो है चालीस हज़ार लोग करीबन सितंबर जो है 2017 जो काउंटिंग है इसके अकॉर्डिंग चालीस हज़ार लोग हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे भारत की हो गई। और इसके साथ साथ जो है संयुक्त राज्य, इसकी चर्चा करते हैं तो बारह हज़ार प्लस जो है यहाँ पे जो है सितंबर 2017 में हो गई आपकी जो चर्चा ये। और इसके साथ साथ जो चर्चा करते हैं इंडोनेशिया की, तो इंडिया इंडोनेशिया में जो है ग्यारह हज़ार नौ सौ इकतालीस और नेपाल में जो है दो सौ प्लस, ठीक है, दो सौ के आसपास सितंबर 2017 की चर्चा है जो है इस काउंटिंग है सॉरी जो है। और जो इनकी भाषा है रोहिंग्या, इनकी भाषा क्या है, रोहिंग्या भाषा, ठीक है दोस्तों।
तो इस जो है ये भाषा का प्रयोग करते हैं रोहिंग्या भाषा। तो यहाँ पे चर्चा हुई कि कहाँ कहाँ रहते हैं, तो नेपाल, इंडोनेशिया, संयुक्त राज्य और भारत, आप जो संख्या देख सकते हैं यहाँ पे, Malaysia, Thailand, Pakistan, Saudi Arab, Myanmar और बांग्लादेश, ठीक है। तो ये मुख्य देश हैं जो है, कंट्री हैं जहाँ जहाँ ये जो है कैंप बनाकर रह रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये पॉइंट हुआ आपका। और देखिए आप जो है यहाँ पे एक एक पॉइंट को जो है यहाँ पे समझ सकते हैं, एक एक स्थिति को जो है मैं अभी और अच्छे समझा दूंगा, लेकिन आप जो है यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ठीक है। भारत की स्थिति मैं आपको बढ़िया तरीके से समझाऊंगा। भारत की हो गई, ये थाईलैंड की हो गई, थाईलैंड में लोग कितने कैसे रह रहे हैं, ठीक है, आप पोस्ट करके देख सकते हैं आराम से। पाकिस्तान पे जो है, ठीक है, तो यहाँ पे पाकिस्तान के बारे में आप समझ सकते हैं। और यहाँ पे मलेशिया, मलेशिया में कहाँ पे किस प्रांत में जो है मैंने आपको बताया, रखाइन प्रांत में जो है, ठीक है। और ये सऊदी अरब जो मुख्य देश हैं, मैं उनके बारे में चर्चा यहाँ पे कर दे रहा हूँ, ठीक है। और बांग्लादेश, बांग्लादेश में जो आप देख सकते हैं तकरीबन नौ लाख लोग जो रोहिंग्या मुसलमान हैं, ठीक है दोस्तों। और ये म्यांमार, म्यांमार में जो है इस समय तकरीबन छः लाख लोग जो है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट जो आपका, आपने जो ऊपर वाले जो पॉइंट है आप उनको जो है पोस्ट करके वीडियो पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आपका जो नेक्स्ट पॉइंट है, रोहिंग्यों की भारत में स्थिति और रोहिंग्या भारत के लिए खतरा कैसे, जो आपका ये सबसे बड़ा पॉइंट है इस मुद्दा में जो है सबसे व्यापक पॉइंट जो है आपका, इस पॉइंट पे जो है हम चर्चा करें तो आपको जो है ये पॉइंट आपके सामने स्क्रीन में दिख रहे होंगे, ठीक है दोस्तों। तो जो पॉइंट आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे हैं तो आप इन पर गौर से देखिए और आप इनको जो है समझने का प्रयास कीजिएगा जैसे जैसे मैं बोलूँगा, ठीक है। आपको जहाँ तक मेरी कोशिश है कि आपको समझ में आ जाएगा, तो बहुत ही व्यापक चर्चा होने वाली है इस विषय पर। देखिए बात करते हैं हम स्टार्ट, भारत की सुरक्षा के लिए खतरा है रोहिंग्या। कैसे? देखिए भारत सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि रोहिंग्या शरणार्थी देश, शरणार्थी देश की सुरक्षा के लिए खतरा है। सरकार इन शरणार्थियों को देश के बाहर भेजना चाहती है। भारत के सर्वोच्च अदालत प्रधानमंत्री के उस फैसले में, उस फैसले को दी गई चुनौती पर सुनवाई कर रही है, जिसमें देश में रहने वाले चालीस हज़ार रोहिंग्या शरणार्थियों को बाहर भेजने की बात है। दिल्ली में रहने वाले दो रोहिंग्या लोगों ने प्रधानमंत्री के फैसले को चुनौती दी है। ये दोनों छः साल पहले म्यांमार के रखाइन में हिंसा के बाद भागकर दिल्ली आ गए थे, ठीक है। तो इनकी अगर नाम की बात करूँ तो इनके नाम है मोहम्मद सली मुल्ला और मोहम्मद साकिर, ठीक है। मोहम्मद सली मुल्ला, मोहम्मद साकिर, ठीक है दोस्तों। सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर कर इन्होंने जो है कहा कि रोहिंग्या समुदाय को उनके देश यानी कि म्यांमार वापस भेजने का प्रस्ताव देकर यहाँ की सरकार उसके लिए यानी कि उनके लिए सुरक्षा सुनिश्चित करने की अपनी जिम्मेदारी को निभाने में नाकाम रही है, ठीक है दोस्तों। म्यांमार से भागकर आए जो रोहिंग्या मुसलमानों की संख्या पिछले एक दशक में चालीस हज़ार तक पहुंच गई है और संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक इनमें से पंद्रह हज़ार लोगों को शरणार्थी दस्तावेज दिए गए हैं, ठीक है दोस्तों। हालांकि भारत जो है इन सबको बाहर निकालना चाहता है, ठीक है दोस्तों।
देखिए मैं दस्तावेज़ की अगर बात करूँ, देखिए जो भारत के द्वारा बनाया गया कार्ड है आपके सामने जो है, ये जो है ये जो है ज़फ़र हुसैन का कार्ड है, देखिए, और डेट ऑफ बर्थ जो है इसकी दी हुई है, और ये कहाँ का है, म्यांमार का। देखिए कंट्री जो है यहाँ पे म्यांमार की कंट्री जो है, कंट्री का नाम लिखा है ओरिजिन म्यांमार, ठीक है। तो दस्तावेज़ यहाँ पे भारत के द्वारा दिए गए हैं, क्लियर है, ठीक है दोस्तों। तो आइए इस पॉइंट पे फिर चर्चा में जो है आपके आगे बढ़ते हैं हम। अगर हम यहाँ पे बात करते हैं और पॉइंट्स की, ठीक है, तो अभी जैसा कि याचिका चल रही तो याचिका के बारे में बात कर लेते हैं हम। तो याचिका में बताया गया है कि जीवन को खतरा होने के कारण बहुत से रोहिंग्या मुसलमान अपने देश से भारत भागकर आए। अगर उन्हें वापस भेजा जाता है तो इससे उन्हें गंभीर खतरा होगा। भारत से निकालने पर उनकी मृत्यु लगभग निश्चित है और सरकार का यह कदम भारतीय संविधान के तहत सभी को मिले जीवन के मूलभूत अधिकार का उल्लंघन है। इससे सभी अंतर्राष्ट्रीय संधियों का भी उल्लंघन होगा। अदालत ने इस याचिका पर सरकार से जवाब मांगा है, ठीक है दोस्तों। अगर हम बात करते हैं, देखिए खतरा कैसे हो रहे हैं, तो जो है रोहिंग्या मुसलमानों के मसले को दो रूपों में देखा जाना चाहिए। एक वह जो भारत में रह रहे हैं और दूसरे वे जो म्यांमार से भागने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो भारत में रहने वाले रोहिंग्या मुसलमान 1980 और 1990 से रह रहे हैं, जिन्हें यहाँ रहते हुए करीब 20 साल से अधिक समय हो चुका है। अगर यहाँ रहने वालों के बारे में कोई सुरक्षात्मक संदेह है तो यह भारत सरकार की जिम्मेदारी है। जहाँ रोहिंग्या रह रहे हैं वहाँ सरकार ने नज़र क्यों नहीं रखी है, ठीक है दोस्तों। 20 साल के बाद यह तर्क अचानक कहाँ से आया कि रोहिंग्या हमारे लिए खतरा है। हालांकि यह बात भी सही है कि अलकायदा या अलकायदा या IS ने कहा है कि दक्षिण एशिया में भी उनका धड़ा है और उन्होंने उस धड़े को बांग्लादेश म्यांमार में मौजूद होने के बारे में कहा है। ऐसी अंतर्राष्ट्रीय राय बन रही है कि हो सकता है कि इनकी जड़ें रोहिंग्या मुसलमानों में हों, ठीक है दोस्तों। रोहिंग्यों की जो अराकान रोहिंग्या रक्षा सेना है उसके नेता पर शक है कि वह अरा कि वह कराची में पैदा हुआ है और सऊदी अरब से शिक्षा पाने के बाद वहीं से इस संगठन का संचालन कर रहा है। यह शक सही है या गलत, यह कहना अभी मुश्किल है। इसलिए इन दोनों पक्षों को अलग-अलग देखना चाहिए। एक रोहिंग्या की समस्या जो म्यांमार में है और दूसरे शरणार्थी शरणार्थी जो हमारे यहाँ रह रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो जो ये मुद्दा है आपका रोहिंग्यो वैश्विक स्तर पर और भारत के लिए खतरा कैसे, जहाँ तक मैंने आपको समझाने की कोशिश की है और मुझे नहीं लगता कि आपको जो पॉइंट है मेरे हिसाब से कुछ छूटा है, तो आपको जो है सारे पॉइंट्स यहाँ पे समझ में आ रहे होंगे। और अगर जो आपको पॉइंट नहीं समझ में आ रहे हैं तो आप वीडियो एक से दो बार देखिए, ठीक है।
और वीडियो को आप अपने प्लेलिस्ट में सेव भी कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपनी प्रतिक्रिया दीजिए, जिससे मैं CurrentAffairs से रिलेटेड जो ऐसे मुद्दे हैं उन पे जो है अभी वीडियो और बना सकूं। Okay friends, so thank you for listening me and please subscribe our channel for competitive examination.